Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं ट्विन फ्लेम और soulmate कनेक्शन पर रीडिंग करूँगी। जानेंगे आपके डीएम की लाइफ में चल क्या रहा है, आपके बारे में क्या सोच रहे हैं आपके डीएम, और आगे चलकर क्या एक्शन लेंगे, अभी करंट चैलेंज क्या आया हुआ है आपके कनेक्शन में, और डिवाइन आपको किस तरीके से गाइड करेंगे, ये सारी बातें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, काफ़ी टाइम हो गया ट्विन फ्लेम कनेक्शन पर मैंने रीडिंग नहीं करी है, तो अब देख लेते हैं कि क्या चल रहा है आपके डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में और वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। ठीक है, ये सारी बातें पता लगाते हैं। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि general रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. Reading timeless है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। चलिए आप स्टार्ट करते हैं। Okay, emotional withdrawal, emotional withdrawal, hmm, fulfilment of wishes. मुझे तो काफ़ी सैड लग रहे हैं आपके person. Suffering in silence and love begins. Okay, देखो इस इस पर्सन की जिनसे आप प्यार करते हैं, जो आपके डिवाइन मैस्कुलिन हैं, इनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन इनकी पर्सनल लाइफ की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आई है। लाइक जो भी काम इन्होंने करे हैं पास्ट में, आपको अगर थोड़ा सा डांटा है या आपको काफ़ी ज़्यादा इरिटेट करा है, उसके लिए काफ़ी सॉरी फील कर रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर आई है। दूसरा, अभी ये पर्सन जो भी इसके विशेज़ है वो पूरी नहीं हुई है, ठीक है, उसके लिए ये सफ़र ही कर रहे हैं और आपके साथ न्यू बिगिनिंग भी इस पर्सन की शुरू नहीं हो पा रही है, इसकी वजह से भी काफ़ी सफ़र करना पड़ रहा है। ये प्यार तो करते हैं आपसे, लेकिन अभी ना ये आपका साथ नहीं दे पा रहे हैं। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर है क्योंकि ये पर्सन सफ़र कर रहे हैं, इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो इसकी खुद की प्रॉब्लम्स अभी चल ही रही है लाइफ में, जिसका इसको कोई सोल्यूशन अभी तक नहीं मिला है। ठीक है, ये चीज़ें आई है आपके पर्सन की लाइफ से रिलेटेड, और ये काफ़ी सॉरी फील कर रहे हैं कि इसने आपको भी काफ़ी हर्ट किया हुआ है। ये चीज़ें भी यहाँ पर आई हैं। Choose wisely, seven of cups का कार्ड है ये, and truth, ये पर्सन काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हैं और हार्ट एक एंड लॉस में ही हैं। ओ गॉड। हम्म इस कनेक्शन को लेकर देखो, प्रॉब्लम तो इसको पता है कि इसने प्रॉब्लम क्रिएट कर दी है इस कनेक्शन में, लेकिन ये हर चीज़ को ना सरेंडर कर रहे हैं डिवाइन पे, क्योंकि ये जजमेंट का वेट कर रहे हैं। ट्रूथ मीन्स जजमेंट, जजमेंट का वेट कर रहे हैं, खुद कंफ्यूज्ड है और इसने आपको भी काफ़ी ज़्यादा परेशान कर दिया है। जो भी इनका एक्शन होता है आप थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाते हैं या आपको स्ट्रेस होता है इनकी वजह से, लेकिन आपको स्ट्रेस नहीं फील करना, यही तो आपकी भी टास्क है ना कि आपको जीना सीखना है अच्छी तरीके से, चाहे सिचुएशन कैसी भी आ जाए। तो इनडायरेक्टली आपको ट्रिगर्स दे रहे हैं ऐसा करके, पर ये भी अपनी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। अगर कोई थर्ड पार्टी भी आई थी तो उसने भी इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर दी हैं, ठीक है। और अब ये बिल्कुल अकेला रहना चाहते हैं, किसी से बात नहीं करना, बिल्कुल अकेला रहना है इस पर्सन को, ताकि ये अपनी विशेस को सबसे पहले मैनिफेस्ट कर सकें। ये चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं, तो इसी वजह से देखो इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स है गाइस, क्लियर दिख रही है इसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स है और ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी न्यू बिगनिंग, ताकि इसकी लाइफ में न्यू बिगनिंग हो और ये खुश एक, एक हंस एक अच्छी ज़िंदगी जी पाए और आपके साथ एक न्यू बिगनिंग कर सके। देखा आ गया ना कनेक्शन निकल कर। इसको फील होता है ये कनेक्शन और इसको पता है कि ये इस टाइम कनेक्शन में जो रोल इसको प्ले करना चाहिए वो चीज़ नहीं हो पा रही है। लाइक like आपको सपोर्ट नहीं कर रहे या आपसे बात नहीं कर रहे, आपसे अलग हो गए हैं, ठीक है। आप, आप इसके लिए देखो, अगर आप ये सोचते हो कि आपको कम समझते हैं या आपको इम्पोर्टेंस देते नहीं है, भाई आप तो उसके लिए बहुत स्पेशल पर्सन हैं, वर्थ है आपके अंदर, वर्थी हैं आप। ये पर्सन आपको इतना स्पेशल मानते हैं, आप, आप यूनिक हैं, लाखों में एक हैं इस पर्सन के लिए, ये आपसे प्यार करते हैं। और देखते हैं। हम्म, इसको आपको ना मन करता है कि डेट करें, डेट पर जाएं आप दोनों। ये प्लानिंग की हुई है इस पर्सन ने, आपके साथ तो फ्यूचर देख रहे हैं बट अभी बात नहीं कर रहे क्योंकि हार्डशिप्स हैं इसके पास, ठीक है। देखो कैसे ये पर्सन अंधेरे गुफा में बैठा हुआ है, लेकिन इसको पता है आपका प्यार इसे हील कर सकता है, आपकी बातें इसको हील कर सकती हैं। ये वेट कर रहा है कब आप इस तक पहुँचे या फिर ये आप तक पहुँचे, ठीक है। क्रिएटिविटी, ये आपके साथ फ्यूचर प्लान भी बना, बनाते हैं आपको याद कर कर, ठीक है, कि अगर कभी ऐसा हुआ तो ऐसे हम दोनों साथ में बिजनेस करेंगे या फिर कुछ भी एडवेंचर करेंगे, ठीक है। आपका बहुत इंटीमेट कनेक्शन है, ये बहुत डीप कनेक्शन है, आपका लाइफ पर्पस भी एक साथ है, तो भरोसा रखो, दोनों ही स्ट्रगल फेस कर रहे हो, ठीक हो जाएगा सब कुछ, ठीक है। आप बहुत स्पेशल हो अपने पर्सन के लिए, आपसे बहुत प्यार करते हैं, ये चाहते हैं आपके साथ डेट करें, ठीक है, और एक इंटीमेट कनेक्शन है। मतलब ये कनेक्शन ना शब्दों में भी डिस्क्राइब नहीं कर सकती मैं, ये इतना स्पेशल कनेक्शन है। बहुत ज़्यादा फिक्र है आपके पर्सन को आपकी, या तो इस वजह से भी दूर गए हैं कि ये आपको डिस्टर्ब करते हैं, आपको ये तो देखो खुद इरिटेट है अपनी लाइफ में, तो आपसे भी सही से बात नहीं करते, तो हो सकता है इस वजह से ही आपसे बात नहीं कर रहे, ताकि आपको ये हर्ट ना करें इनडायरेक्टली, ठीक है। तो ये चीज़ें भी इसके माइंड में हो सकती है, बट ये आपको अवॉइड कर रहे हैं, ये बात यहाँ पर बिल्कुल तय है। लेकिन हाँ, फ्यूचर प्लान्स देख लिए हैं इसने कि डेट करेंगे, आप साथ में घूमेंगे, ट्रिप करेंगे, ठीक है, ऐसे एडवेंचर करेंगे, ये सब इस पर्सन ने सोचा हुआ है। बट अभी की सफरिंग इसको भी थोड़ा सा डिस्टर्ब करती है, आपके पास भी सफरिंग्स हैं, आप भी थोड़े डिस्टर्ब हैं, परेशान हो रहे हैं, तो डोंट वरी, इतना परेशान क्यों हो रहे हो, भगवान पे भरोसा है ना, सब ठीक हो जाएगा। चलो अब यहाँ से देखते हैं इस पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। नेक्स्ट एक्शन देखने से पहले चैलेंज देख लेते हैं, चैलेंज क्या है इसमें, इस कनेक्शन में राइट नाउ। हम्म, चैलेंज ही है कि अभी आपकी लाइफ सॉल्व ही नहीं है ठीक तरीके से, बहुत ज़्यादा अभी you know आपको इक्वेशन समझ नहीं आ रही हैं, पैटर्न समझ नहीं आ रहे हैं, आपको बहुत चीज़ें अभी सॉल्व करनी है, दोनों ही, दो, दोनों को ही स्ट्रेसफुल है, आप दोनों को स्टैंड लेना पड़ेगा, प्रॉपर आप नहीं ले पा रहे हैं, प्रॉपर स्टैंड लेने की ज़रूरत है, यही चैलेंज है, ठीक है। फाइनेंशियल क्राइसिस आए हुए हैं, यानी कि बिजनेस में या जॉब में या आपके पढ़ाई लिखाई में, मतलब काम आपके बन नहीं रहे हैं अभी। ये काम आपको क्यों, ये क्यों क्यों नहीं बन रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं उलझने हैं कितनी ज़्यादा, ऊपर से फाइनेंशियल क्राइसिस, आप ठीक से एक्शन लो, यही चैलेंज है यहाँ पर इस टाइम। अब देखते हैं नेक्स्ट एक्शन क्या लेंगे आपके पार्टनर आपके लिए, इस कनेक्शन के लिए। हम्म, परेशान होते हुए दिख रहे हैं ये, क्या ही एक्शन लेंगे अभी तो फिलहाल। किंग ऑफ सोर्ड्स, पहले तो अपनी परेशानियां ही दूर करेंगे। हम्म, अभी नहीं नेक्स्ट एक्शन गाइस, जल्दी नहीं लेंगे। हो सकता है बात कर लें आपसे, हालचाल पूछ लें, बट नेक्स्ट एक्शन तो मुझे हार्ड वर्क करते हुए ही दिख रहे हैं। ये ना डिवाइन टाइमिंग का वेट करेंगे अब नेक्स्ट एक्शन के लिए, खुद से नहीं इनिशिएटिव लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये कर रहे हैं हार्ड वर्क अपने career को ठीक करने के लिए, और डिले दिख रहा है, ठीक है, और परेशान भी है, आपके बिना खुश थोड़ी ना है, परेशान ही है, बट पहले परेशानियां ही दूर करनी है, फिर आपके पास आना है। ये कुछ इस पर्सन का पर्सपेक्टिव है, ठीक है। The wheel of fortune, divine timing का वेट कर रहे हैं ये, कब डिवाइन टाइमिंग आएगी, कब डिले ख़त्म होगा, कब सारी चीज़ें वर्क करेगी, ठीक है, इस तरीके की सिचुएशन यहाँ पर आई हुई है। तो इट्स ओके, जो भी हो रहा है होने दें, आप अपना काम करेंगे, अपना काम करेंगे, इसी तरीके से तो डिवाइन टाइमिंग आएगी ना।
आपके लिए कुछ गाइडेंस अगर आ रही है तो ये देख लेते हैं करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो भी गाइडेंस है आपके लिए। लेट्स सी अबंडेंस देखो एट द एंड आपको अबंडेंस मिलेगा इस कनेक्शन में, आपको आपकी लाइफ में अबंडेंस मिलेगा, लेकिन आपको विश्वास रखने की ज़रूरत है। टाइम टू रिलैक्स, और रिलैक्स हो जाओ एकदम, ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी, परेशान नहीं होना है, आराम से मैनिफेस्ट करना है रिलैक्स माइंड से, ठीक है। टाइम टू मूव ऑन, कभी कभी ना आपको मूव ऑन करने की भी ज़रूरत पड़ती है। Follow the path destined for you, move on, do not stop और look back, the desire change will come. देखो डिज़ायर चेंज बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा, लेकिन आपको रुकना नहीं है, आगे बढ़ना है। और अपने टीचर्स की, अपने गुरु की, ठीक है, सबकी रिस्पेक्ट कीजिए। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो ये गलत कर रहे हैं आप। डिवाइन ब्लेसिंग्स तभी मिलेगी आपको, ठीक है। अच्छे से मैनिफेस्ट कीजिए अपनी लाइफ को और डिवाइन से हमेशा हेल्प मांगते रहिए, क्योंकि ये सिचुएशन ही ऐसी है कि आपको हेल्प की ज़रूरत है, ठीक है। हेल्प आपको चाहिए डिवाइन के, और डिवाइन से मैनिफेस्ट करते रहिए, हेल्प मांगते रहिए, तो आपको रास्ता भी मिलेगा, भगवान आपको बताएंगे आगे क्या करना है, ठीक है। सो आई होप कि रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।